चर्च के पतन और विभाजन की शुरुआत। पिछली क्लास में हमने पढ़ा था कि किस तरह चर्च में झूठी शिक्षाओं का प्रभाव बढ़ रहा था। यीशु मसीह कौन था, इस बात को लेकर काफी वाद विवाद होता था। आज हम जानते हैं कि यीशु मसीह त्रय एक परमेश्वर का दूसरा व्यक्ति है, लेकिन गलत शिक्षाओं के प्रवेश कर जाने से आरंभिक कलीसियाओं को इस प्रश्न से बार-बार जूझना पड़ता था, जिसके कारण आरंभिक चर्च पिताओं को कड़ा अध्ययन और काफी विचार विमर्श करना पड़ता था चर्च में यीशु के विषय में सही समझ लाने के लिए, to understand the person of Jesus Christ. सच तो यह है कि आरंभिक चर्च पिताओं की निरंतर और कड़ी मेहनत के कारण ही आज के मसीही यीशु के विषय में स्पष्ट रूप से जानते हैं। तो इन समर्पित चर्च पिताओं में से कुछ नाम जो ऊपर आते हैं वे हैं आयरेनियस, जिसकी किताब अगेंस्ट हेरेसिस मतलब अपधर्म के विरुद्ध, उसमें यीशु मसीह के विषय के स्पष्ट सिद्धांत की शुरुआत हुई। आयरेनियस को लगभग 200 एडी में मार दिया गया। फिर उत्तरी अफ्रीका का टर्टुलियन, जो आयरेनियस के कुछ सालों बाद आया था, वो भाषा के इस्तेमाल में माहिर था, जिसका लाभ उठाकर उसने भी यीशु मसीह के विषय के सिद्धांत को और अधिक स्पष्ट किया, जिससे आरंभिक कलीसियाओं को बहुत लाभ हुआ। फिर सिकंदरिया के क्लेमेंस यानी क्लेमेंट ऑफ अलेक्जेंड्रिया और उसके शिष्य ओरिगन, उन्होंने भी अपने लेखों के द्वारा आरंभिक चर्च को यीशु के विषय में स्पष्ट रूप से समझाया। लेकिन जैसा मैंने पिछली क्लास में बताया था, दो बड़ी गलत शिक्षाएँ, नॉस्टिसिज्म और मॉन्टेनिज्म, जो यीशु के विषय में गलत शिक्षा दे रहे थे, उनसे निपटने के लिए अपोस्टल्स क्रीड बनाई गई, मतलब प्रेरितों का विश्वास। तो ये अपोस्टल्स क्रीड प्रेरितों ने नहीं लिखी थी, बल्कि प्रेरितों के विश्वास को संक्षेप में लिख दिया गया, ताकि किसी भी चर्च को मसीही सिद्धांत और मसीही शिक्षाओं के विषय में कोई संदेह ना रहे और वे गलत शिक्षाओं से बचे रहें। अपोस्टल्स क्रीड को सभी चर्चों ने स्वीकारा। नए नियम की 27 पुस्तकों को तो चर्च पहले से ही पहचानता था, लेकिन उनकी अधिकृत सूची बहुत आगे जाकर बनी। तो यहां तक तो सब ठीक चल रहा था, लेकिन आगे जाकर बहुत कुछ बदलने वाला था। कैसे? प्रेरितों ने जो चर्च स्थापित किए थे उसमें कोई एक लीडर नहीं होता था जो अधिकृत रूप से सबके ऊपर हो, नहीं, बल्कि कई एल्डर्स अर्थात कई प्राचीन होते थे और सब मिलकर सलाह मशवरा करके चर्च को चलाते थे। हाँ, यह जरूर है कि चर्च की गतिविधियों को सही रीति से चलाने के लिए अनुभव और योग्यता के आधार पर किसी एक एल्डर को अध्यक्ष मान लिया जाता था, जैसा पहला तीमुथियुस 3:1 में लिखा है।
अध्यक्ष को यूनानी में बिशप कहते हैं, लेकिन ये बिशप कोई उपाधि या ऑफिशियल पदवी नहीं थी और ना ही अध्यक्ष के पद को कोई विशेष अधिकार मिले होते थे, बल्कि उसका दर्जा भी बाकी एल्डर्स के समान ही था। सिर्फ इतना था कि चर्च की कार्य प्रणाली में बाकी एल्डर्स अपनी इच्छा से उसके अधीन हो जाते थे। लेकिन आगे की मसीहत में हम देखेंगे कि इसी बिशप के पद का कैसा अनुचित प्रयोग किया जाने लगा। अपनी आखिरी मिशनरी यात्रा में पौलुस ने मिलेतुस में एक कॉन्फ्रेंस की थी, प्रेरितों का बीस सत्रह, और पौलुस ने मिलेतुस से इफिसुस में कहला भेजा और कलीसिया के प्राचीनों को बुलवाया। अगर आप ये संदेश पूरा देखना चाहते हैं तो आप इसे हमारे website Hindi Bible study dot com पर देख सकते हैं। यह वीडियो हमारे अक्टूबर के videos में अपलोड किया हुआ है, तो जिनके पैकेज में भी अक्टूबर का महीना शामिल है उनको यह वीडियो उनके माय अकाउंट में अक्टूबर के videos में मिल जाएगा। अगर आप हमारे वीडियो फोन पर देख रहे हैं तो अच्छी स्पीड के लिए कृपया गूगल क्रोम या मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर इस्तेमाल करें। तो इनको डाउनलोड करने के लिए आप प्ले स्टोर में जाएं और ऊपर गूगल क्रोम टाइप करें, फिर आप गूगल क्रोम ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये एकदम फ्री है। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स टाइप करें, फिर आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये भी एकदम फ्री है। इसके बाद आप गूगल क्रोम ब्राउजर को क्लिक करके उसे खोलें और उसमें Hindi Bible study dot com type करें, मतलब पूरा Hindi Bible study dot com एक साथ बिना किसी गैप के। तब हमारा वेबसाइट गूगल क्रोम में खुल जाएगा और आपके वीडियोस अच्छे से चलेंगे। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर भी क्लिक कर सकते हैं और उसमें भी बिना गैप के Hindi Bible study dot com type कर सकते हैं। उसमें भी हमारे videos बिल्कुल आराम से चलेंगे। इसके अलावा अगर आप चाहें तो बेहतर स्पीड के लिए आप वीडियो के नीचे बने प्ले बार पर सेटिंग्स का चिन्ह दबाकर 240p 240p सेलेक्ट कर सकते हैं, जिससे आपका बहुत ही कम डेटा खर्च होगा। 240 सेलेक्ट करने के बाद आप वीडियो के बाहर कहीं भी क्लिक कर दीजिए, फिर वीडियो को पीछे ले जाकर शुरू से देखिए। अगर आप हमारे वेबसाइट के विषय में जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो आप YouTube पर हमारा संदेश देख सकते हैं, जिसका शीर्षक है एक विशेष सूचना, हमारी मिनिस्ट्री का अगला चरण, second phase of our ministry. उसका लिंक इस वीडियो के नीचे दिया हुआ है।